हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं महंगाई से तरस्त जनता 2014 में अगर कॉंग्रेस को हटा सकती है तो 2019 में भाजपा को भी उखाड़ फेकेगी बोली मायावती कॉंग्रेस पार्टी के भारत बंद से भले ही बसपा सुप्रीमों और पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने दूरी बनाई हो मगर मोधी सरकार पर उनके हमले कम नहीं हो रहे हैं मायावती ने एक बार फिर पीएम मोधी से लेकर सीएम योगी तक को अपने निशाने पर लिया है मायावती ने कहा मोधी सरकार उसी नीती के तहत काम कर रही है जिसकी वजह से कॉंग्रेस के हाथ से सत्ता गई 2019 की भविश्यवानी अमेरिकी कमपनी ने कहा 2014 जैसी नहीं चलेगी देश में मोधी लहर पूर्ण बहुमत नहीं मिलेगा अगले साल होने वाले लोग सभाचुनाव में पीएम मोधी को प्रचंड बहुमत नहीं मिलेगा ऐसा कहना है अमेरिकी कमपनी मॉरगन स्टैनली की रिपोर्ट का जो कह रही है कि साल 2019 में पूर्ण बहुमत वाली सरकार नहीं बनीगी अमेरिकी फॉर्म मॉरगन स्टैनली ने वश 2009 में केंदर में गडबन्धन की कमजोर सरकार बनने की संभावना जताई है रिपोर्ट में साफ कहा गया है कि अगले साल कोई भी पार्टी अपने बल पर सरकार नहीं बनाएगी अगर यूपी में सपा और बसपा के बीच गट बंधन हुआ तो 2019 चुनाव में बीजेपी का सूपड़ा साफ हो जाएगा बोली चुनावी विशलेशक पिछले एक साल में प्रधानमंत्री मोदी की लोगप्रियता पर लगाता सवाल उठ रहे है जिस तरह से केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ देशपर में अलग-अलग मुद्दों को लेकर विरोज सामने आया है और उपचुनावों में पार्टी का प्रदर्शन निराशा जनक रहा है उसके बाद पिएम मोदी की लोगप्रियता घटने के दावे किये जा रहे है अब चुनावी विशलेशकों ने भी इस बात को कहना शुरू कर दिया है वैश्विक अर्थशास्त्र और राजनीती पर व्यापक रूप से लिखने वाले अर्थशास्त्री और निवेशक रुचिर शर्मा ने दावा किया है कि नरेंद्र मोदी 2019 में फिर से प्रधानमंत्री बनने की संभावना घट गई है अयोध्या ही नहीं पूरे देश में राम मंदिर बनवा कर भी नहीं बच सकती भाजपा 2019 में हार तै है बसपा सुप्रीमो मायावती ने अपने चुनावी रैली का आगास कर दिया है इसी सिलसिले में वो आच्छतिस गड़ के बिलासपुर पहुंची जहां उन्होंने पिये मोदी समेट B.J.P. R.S.S. पर जम कर हमला बोला मायावती ने कहा कि B.J.P. चाहे तो पूरे देश में राम मंदिर बनवाले मगर वो उसे हम जीतने नहीं देंगे उन्होंने कहा कि राम मंदिर निर्मान का सिर्फ राज नीती करण हुआ है उससे जादा कुछ नहीं बस्पा सुप्रीमों ने 36 गड़ के चुनाव में बस्पा और जोगी की पार्टी की जीत का दावा किया है उन्होंने कहा कि विधान सभा चुनाव में गड़ बंधन की पूरी कोशिश होनी चाहिए कि हमारे जादा से जादा उम्मेदवार जीत कर आए और सरकार बना सके बेटियों पर लाठिया बसाने वाली 56 इंची सरकार जान ले की 2019 में हर एक लाठी का जवाब देगी जनता यूपी विधान सभा के आगे हुए बी टी सी अभ्यर्थियों के विरोध प्रदर्शन और प्रदर्शन कारियों पर पुलिस द्वारा किये गए लाठी चार्ज की सोशल मीडिया पर कड़ी अलोचना की जा रही है ये पहला मौका नहीं था जब योगी सरकार की पुलिस ने रोजकार को ले कर किये जा रहे किसी प्रदर्शन पर लाठी चार्ज करने के आदेश दिये हो हाल ही में हुए बी एड और टी एपी पास सिक्षकों ने राजधानी में आंदोलन किया था इस आंदोलन में भी शिक्षकों पर पुलिस तवारा लाठी चार्ज की गई थी इस आंदोलन में एक गर्ववती महिला को लाठी माने के कारण न्यूपी पुलिस और सरकार की आलोचना पूरे देश में की गई थी चोराहों पर पीटे जा रहे हैं मोदी के हमशकल बोले 2019 में बीजेपी का नहीं कॉंग्रिस का करूंगा प्रचार प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने केंद्र की सत्ता पर कावीज होने से पहले देश की जंता से धेरोवादे किये थे लेकिन चार साल भी दे जाने के बाद भी पीए मोदी का जनता से किया गया कोई भी वादा पूरा होता नजर नहीं आ रहा जिससे जनता में आक्रोश है और जनता के इस आक्रोश का सामना पीए मोदी के हमशकल अभिनंदन पाठक को करना पड़ रहा है कॉशल मीडिया पर पोस्ट लिखना क्या भी कभी इतना खतरनाख हो सकता है कि किसी की जान चली जाए नफरत और हिंगता के इस दौर में कुछ भी संभव है महराष्ट्र में कॉंग्रेस के कारेकर्ता मनुझ दूबे को चाकों से गोद कर माट डाला क्योंकि उसने लिखा था अगले लोग सभाचुनाव में कॉंग्रेस ही सरकार बनाएगी बीजेपी और वजरंग दल के कारेकरताओं ने पहले पोस्ट हटाने की धमकी दी फिर पोस्ट नहटाने पर उस पर हमला बोल दिया इस मामले में पुलिस ने बीजेपी के सुनल दूबे आकाश शर्मा और उमेश सिंग को गरिफतार किया है EVM के बाद अब लिस्ट से वोटरों के नाम गायब क्या ऐसे 2019 का चुनाव जीतेंगे अमित शाह पूछे केजरिवाल दिल्ली में मतदाता सूचियों में बड़े पैमाने पर गड़बडी को लेकर मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल ने मुख्य निर्वाचन आयूक्त ओपी रावत को चिठी लेकर शिकायत की है इसके साथ ही इन्हों ने इस मामले की पारदर्शी तरीके से जाच कराने की मांग करते हुए रावत से मिलने का समय भी मांगा है चिठी में केजरिवाल ने लिखा, हमारी जानकारी में ये बात आई है कि विधान सभाचुनावों के बाद दिल्ली में लाखो वोटरों के नाम वोटर लिस्ट से मिटा दिया गया है जादा तर नाम बदनियती से मिटाए गए है नामों को मिटाने में कानून का पालन नहीं किया गया है मोदी जी वादा तो दो कडो रोजकार देने का था फिर ये लाठिया क्यों यूवा इसका जवाब 2019 में देगा बोले राहुल उत्तर प्रदीश के चुनाव में भाजपा ने रोजकार देने के बड़े बड़े दावे किये मगर सभी दावे साल भर के अंदर ही सडकों पर दम तोड़ गये नतीजा हुआ ये कि जिनकी भरती पहले ही हो जानी थी उन्हें रोग दिया गया जब उन अभ्यर्थियों ने सडकों पर प्रदर्शन किया तो यूपी पुलिस ने उन पर बरवरता दिखाते हुए बुरी तरह से दोड़ा दोड़ा कर पीटा वो भी ऐसे जैसे वो अपराधी हो और हत्या या लूट कर भाग रहे हो 2019 के लोग सभाचुनावों में नोट पानी की तरह भेगा और जूट बोलने वाला सबसे जूट बोलेगा बोले रवीश कुमार आज 12 बच कर 3 मिनट पर डॉलर ने भारतिय रुपे को फिर धक्का दिया है इस समय पर रुपे का भाव एतिहासिक रूप से नीचे चला गया एक डॉलर भत रुपे 55 पैसे का हो गया वाकि अब श्री श्री रविशंकर से कहना होगा कि वे आएं और कुछ भभूत भभूत छड़के ताकि डॉलर का नशा उतर जाए ध्यान रहे कि यहां एक डॉलर अमरीकी मुद्रा है और एक डॉलर गंजी अंडर्वेर का भारतिय इस डॉलर को कुछ नहीं होना चाहिए सहारनपूर की जेल में बंध थे उनको मई 2017 में सहारनपूर में जातिय दंगा फैलाने के आरोप में राश्य सुरक्षा कानून रासुका के तहर जेल भेजा गया था 2019 का साल लोक तंत्र की हत्या का साल होगा मोदी और मीडिया जूट बोलकर देश को गुमरा करेंगे बोले रवीश कुमार 2019 के चुनावों में अब 9 महिने रह गए है अभी से लेकर आखिरी मतदान तक मीडिया के श्राध का भोज चलेगा 5 साल में आपकी आँखों के सामने इस मीडिया को लाश में बदल दिया गया मीडिया की लाश पर सत्ता के गिद्ध मंडराने लगे है बलकि गिद्धों की संख्या इतनी अधिक हो चुकी है कि लाश दिखेगी भी नहीं अब से रोज इस सड़ी हुई लाश के दुरगंद आपके नथूनों में घुसेंगे मुसल्मानों बिना हिंदुत्वन नहीं और कॉंग्रेस बिना देश नहीं कहकर भागवत ने दिखा दिया 2019 में BJP नहीं होगी बोले आचार्य प्रमोत राश्च्रिय स्वेम सेवक संग RSS के तीन दिवसिय कारिकरम भारत का भविश्य में दूसरे दिन RSS प्रमुक मोहन भागवत ने हिंदुत्व पर चर्चा की चर्चा के दौरान उन्होंने कहा कि इस देश में मुसल्मान नहीं रहेंगे तो ये हिंदुत्व नहीं होगा RSS प्रमुक मोहन भागवत के इस बयान पर अध्यात्मिक गुरु आचार्य प्रमोत ने चुटकी ली आचारी प्रमुक ने वुद्वार को ट्वीट किया कि मुसल्मानों के बिना हिंदुत्वन नहीं और कॉंग्रिस के बिना देश नहीं शिवसेना प्रमुक उध्वव ठाकरे का दावा बोले 2019 में गिर जाएगी मोधी सरकार बाबरी मस्जिद और राम मंदिर को लेकर इन दिनों देश की सियासत खामखा गरमाई हुई है मगर सभी को इस पर सुप्रीम कोट के फैसले का इंतजार है 2014 से सत्ता पर कावी जमोधी सरकार और आरेसिस 2019 के लोग सभा चुनाव आते ही राम मंदिर बनाने की अध्जोर कोशिश करने लगे है हालांकि देश की सबसे बड़ी अदालत ने इस मामले की सुनवाई जनवरी 2019 तक टाल दी है लेकिन एक बार फिर आयोध्या मुद्दा तो गर्मा ही गया है पुलिस ने किसानों को बेरहमी से पीटा जिगनेश बोले इसका बदला किसान 2019 में अपने वोटों से लेंगे मुदी सरकार से नाराज दिल्ली माच पर निकले किसानों को गाजीपूर बॉर्डर पर रोक दिया गया भारी मातरा में तैनात पुलिस बलने किसानों के जथे को रोकने के लिए उन पर जम कर लाठिया वरसाई मार्च पर निकले भोखे किसानों पर पानी की वोचारों के साथ-साथ आंसु गैस के गोले भी छोड़े गए दरअसल भारती किसान यूनियन के बैनर तले किसान बिजली रेट में कमी कर्ज माफी गन्ना की कीमतों समेत कई अन्यम मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं माइन दन्यूज रूम की रिपोर्ट ताकि आपको हमारे नए वीडियो के बारे में सबसे पहले पता चल सके तो देश-दुनिया की संचनिखेज और मज़दार खबरों के लिए देखते रहें माइन दन्यूज नमस्कार